IIT और NIT के साथ ट्रिपल आई टी साथ देश के और इंजीनियरिंग संस्थानों के बीटेक में एडमिशन के लिए नेशनल टेस्टिग एजेंसी NTA ने www.jimain.nta.nic.in पर J.E.Main 2023 के लिए आवेदन की विंडो खोल दी है अब आप अपना registration कर साकते हैं तो आज जानेगे इसके related कुछ important बाते तो चलिए शुरू करते और हाँ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा परीक्षा में शामिल होने वाले सभी छात्र ध्यान दें कि J.E.Main 2023 परीक्षा देश भर में 13 भाशाओं में आयोजत की जाएगा National Tasting Agency, NTA, ने Joint and Trans Taste Main का notification जारी कर दिया है और साथ ही 15 दिसंबर 2022 से J.E.A. Main Registration 2023 की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है Official website jimain.nta.nic.in पर विजिट कर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं सभी छात ध्यान दे कि रजिस्ट्रेशन की आखरी तारीक 12 जनवरी 2023 है J.E.A. Main दो सत्रों में आयोजत किया जाएगा पहला सत्र जनवरी वो दूसरा सत्र अप्रेल में होगा J.E.A. Main सत्र एक के लिए अभियर्थी 12 जनवरी 2023 की रात 9 बजे तक आवेदन कर सकते हैं J.E.A. Main एक परीक्षा 24, 25, 27, 28, 29, 30 एवं 31 जनवरी को ऑनलाइन ली जाएगी एक बड़े बदलाफ के तहट इस बार 2020 से पहले बारवी में 75 फीसदी मार्क्स वाले नियम को फिर से बहाल कर दिया गया है कोरोना से पहले I.I.I.T. और N.I.I. वर C.A. 40.I. संस्थानों में एडमिशन के लिए बारवी में कम से कम 75 फीसदी मार्क्स लाना अनिवार्य हुआ करता था लेकिन वर्ष 2020 में कोरोना के चलते ये शर्थ हटा दी गई थी लेकिन 2023 से इसे फिर से लागू कर दिया गया है इन संस्थानों में जोसा और C.S.A. काउंसिलिंग के जरिए एडमिशन दिये जाते हैं J.A.A. में 2023 में पाँच एहम बदलाव किये गए है पहला Central Seat Allocation Board C.S.A.B. के जरिये NIT, IIT और CFTI संस्थानों के B.E., B.Tech, B.Ark, B.Planning कोर्स में दाखिले All India पर बेस्ट होंगे लेकिन इसमें 12 में कम से कम 75 फीसदी मार्ग्स की भी शर्थ होगी SC वर ST वर्ग के स्टुडिन्स के लिए ये न्यूनतम मार्ग्स 65 फीसदी रखे गए हैं 1399 हो गई है, हाला कि पिछले साल विदेशों में जहां 13 शहरों में परीक्षा हुई थी, वहां इस बार विदेशों में परीक्षा शहरों की संख्या बढ़कर 24 हो गई है तीसरा NTA ने इस बार पुरुष उम्मीद्वारों के लिए रजिस्ट्रेशन फीस 650 रुप्य से बढ़ा कर 1000 रुप्य कर दी है जबकि महिला उम्मीद्वारों को 800 रुप्य का भुपतान करना होगा इससे पहले SC, ST, PWD, Transgender को 325 रुप्य का भुपतान करना पड़ता था अब SC, ST, PWD और थर्ड जेंडर के उम्मीद्वारों को BA, BTEC, BH और B Planning के पेपर के लिए 500 रुप्य का भुपतान करना होगा चौथा JEE Main आवेदन पत्र 2023 भरते समय अब छात्रों को माता पिता या अभिभावक का इमेल और मुबाइल नंबर डालना होगा पहले यह अनिवार्य नहीं था, अब यह अनिवार्य हो गया है पंचवा JEE Main परीक्षा 2023 के लिए आवेदन करने वाले चात्र एक बार में केवल एक ही सत्र के लिए आवेदन कर सकेंगे JEE मुख्य 2023 के पहले सत्र में केवल सत्र एक का आप्शन दिखाए देगा और उम्मीदवार इसका विकल्प चुन सकते हैं अगले सत्र में सत्र दो दिखाए देगा तब उम्मीदवार उस सत्र का विकल्प चुन सकेंगे कुछ मुख्य बिंदू JEE Main देने की कोई आयू सीमा नहीं है जिन उम्मीदवारों ने वर्ष 2021-2022 में कक्षा बारवी की परीक्षा पास की है या 2023 की परीक्षा में बैठने वाले हैं वो JEE Main 2023 में उपस्थित हो सकते हैं 2020 या उससे पहले कक्षा बारवी परीक्षा पास करने वाले उम्मीदवार JEE Main 2023 में उपस्थित होने के पात्र नहीं है एक बार फिर से समझ लीजिए रजिस्ट्रेशन शुरू की तारीक 15 दिसंबर 2022 और रजिस्ट्रेशन की आखरी तारीक 12 जनवरी 2023 और परीक्षा की तारीक 24, 25, 27, 28, 29, 30 और 31 जनवरी 2023 को हुगी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन